पॉइंट यहाँ है कि टीचिंग प्लान आपके पास है क्या है बच्छा वही एक्जिक्यूट होगा अल्टिमेट प्रेक्टिस तो बच्छा आपको ही करना होगा एक्जाम में आपके जगे कोई और बैठेगा क्या अल्टिमेट सारे कुष्छन तो आपको ही लगाने है जैसे मैथ ही है फॉर एक्जामपल आपने कहा कोई भी टॉपिक हो रहा है अगर उस पर बेश्ट कुष्छन आप किताबों के नहीं लगा रहे हैं तो आप कमजोर हैं अच्छे बाबत हो पिर सारे ही न सेलेक्ट हो जाएं सारे सेलेक्ट क्यों नहीं होते हैं सुचो 40% पर UPSC की हालत खराब रहती है कि गदहा जो है मैथ के 120 कुष्छन में से 50 कर दे अब उधर जो 150 कुष्छन में 60 भी कर देगे तब इसको हम क्या कर दें सफल कर दें उतना नहीं कर रहा है कोई समझते इस बात को तो इसके पीछे का सच क्या है सबसे बड़ा कि सेल्फ जो इंबॉल्मेंट है बिटा वो बहुत कम है कि बिटा डिपेंदेंसी से कभी रिजल्ट्स नहीं आते हैं जब परफॉर्मर बच्चे होते हैं वो अपना निकाल लेते हैं माल जितना उनको निकाल नहीं होता है अ इल्टिमे इट चोंसेप्ट आपका इशूज हैं, ठीक, कोई बात ने बिटा, देखो, जब जागो तभी सभेरा, अगर आज से आप इमानदारी से ठान लो बच्चा, कि जितना टॉपिक मैथ का है, सारे टॉपिक जितने मैंने पढ़ चुके हैं, उस पे बेश्ट मेरे को प्रीबियेस येर भी लगाना है, मिसल लाटोटे न पढ़ेगा बिटा, आप दोड़ोगे ही नहीं, तो हम कितना भी बाहर से टेकनिक बथाते रहे हैं, रिजन जीरो ही रहेगा, आपका अनिहीं आएगा, और आपका इनर कॉन्फिडेंस आपके ही दंप आता है, किसे और के दंपे हो सकता है, किसे और के दंपे थडिक हो जाए बड़ लॉंग टम तो नहीं है वच्छा जैसे आपने स्पोर्टिंग एरर का ही जिक्र किया किताब कितनी अच्छी अगर अब ध्यान से देखने जाओ तो सब टॉपिक वाईस बनाई गई है जिससे कि तुम्हें एक आम चात्र की तरह पहले उससे कनेक्ट हो लो फिर उसके बाद मिश्लेनियस भी दिया गए आपको साथ ही साथ कि आप वो भी करके देखो कि आपका कमांड यूपीएस सी लेबल का है कि नहीं मिश्लेनियस का मतलब एक तरह सो प्रीवियस यह रही है तो आपने कोई कॉमनर के कुश्चन उठाएं कियें किसी भी टॉपिक पे जैसे एफर्ट्स बढ़ाओ बच्चा क्या बढ़ाओ अभी छोटो यार अभी तो आपको बहुत मेहनत करना है बच्चा किसी भी कॉम्पेटिशन को दुनिया में आप बहुत सच्चाई से निकाल सकते हैं बहुत आसान भी है चीजें बहुत टपी है आसान उस बच्चे के लिए है जो सिद्धस से लगके मेनत कर रहा है इसे बच्ची इसा है इमानदारी से मेनत करें इसको किसी भी कॉम्पेटिशन बैठाओ कि निकाल लेगी है क्यों क्योंकि सेल्फ फोकस्ड अप्रोच है और क कमाल की बात यह बच्चा कि फॉज से ज़्यादा करियर ऑप्शन कहीं है ही नहीं अगर हम 10 प्लस 2 लेवल पर देखें बच्चा तो इसे ज़्यादा करियर कहीं है क्या भी है इतना मैं हल्ला मचाता हूं इस बार वाला जैए का फार्म भरा था तुमने इन से पोच रहा हू तो यह बताओ ना भाई तो सुन कह रहे हूं बता दोसर कॉमर्स साइड वाला हूं क्या हूं और कॉमर्स साइड को बच्चा करा मैस मेरा चका चक है था अपका तो वह दिक्कत नहीं है तो पॉइंट इस यह समझना बहुत जरूरी है जिसे भी बहुत सारे बच्चे हैं एक इसका दे दो अब आप अब आप क्ले भी कह रहा हूं यह बात अभी तक गल्स के लिजिबिलिटी नहीं थी पता ही नहीं बात आपको बट नाव गल्सारे लिजिबल आर्मी भी हो जाए कि टंसन नलो जब एक हुआ तो दूसरा हो सकता आर्मी आते ही घोसित कर दें जैसे न इसलिए भी फॉर्म भी आया था 12 मार्स तक सब्सक्राइब तो इसका वह अप्रिल लाश में एक्जाम होगा बस इतना स्कोर ला दो अगली सारी इंट्री तुमारी कोई दिक्कत ने चार तो मिलेंगे ने बैक टूबैक दो आ जाएंगे मही जून में और दो अगर रहेंग 6 SSB किती SSB बहुत बढ़ना राइक होगा अच्छे बात फेल होगा और चार में तो कुछ करना ही नहीं है कुछ करना है क्या उदर में तो इसी में देना है SSHET करके चलते हैं जो अच्छे होते हैं इसके अलावा कर नॉन कमिशन की सिरीच खोल दू है बैट करके तो उधर भी लाइन लगी पड़ी है जाए बच्चा एरफोर्स का फॉर्म भर रहा हो जाए नेभी का भर रहा हो जाए ICG का भर रहा हो जाए आर्मी का भर रहा हो आर्मी में भी special category ले लो, technical ले लो, क्या ले लो, clerk ले लो, अच्छी opportunities हो भी होते हैं, आज सब तो यूँ उड़ा दो, एक second के अंदर, तो इतना सारा मौका है, लिए इंक कमाल के बात है बच्चा इस सारे मौके के लिए न, एक ही चीज है हम है, पहला step, और वो क्या है आपका written examination, जहां बच्चा आपको math पे command करनी है भाई, कोई जुगार नहीं है, अगर किसी के दिमाग में एक इसर जुगार से हो जाएगा, तो वो गलत पहमे में है, physics अच्छी करनी है, English अच्छा करना है, और GS अच्छा करना है, यही है ultimate जो आपको बढ़िया करना है, और हम तो non technical में तुमें कहीं नहीं रहे हम तो कहीं रहे हैं कि वो टेक्निकल जाओ, मतलब आपका अलच्छी ही math, physics और English है, इसके लिए आप सोचिए मत बैठ करकर करो, कोई दिक्कत नहीं, और वही बेज बनाके बिट आपको बढ़ना है पूरी दरा से, बढ़िया opportunity सब जगे है, मार ठारा मौका, लग धरती का नालाइक होगा जो इतनी बार फेल होगा, पर कोन फेल होता इतनी बार, अब हमको कोई बताए कि 10 प्लस टू पर इतना career option कहा है, case department में है बच्चा, तुम लोग भरोसा नहीं करोगे, बीटेक करने वाला बच्चा, हम तो सबसे ज़्यादा connected रहत है, SSC Tech TGC उसी के लिए है ही, ने भी SSC Tech उसी के लिए, ICGAC उसी के लिए, मतलब बोले तो पूरा-पूरा लाइन लगा हुआ है उसके लिए, उसके पास भी दददस बारा-बारा opportunity होती है एक साल में, फाज में जाने के लिए, technical course के माध्यम से बच्चे के लिए, तो इतनी opportunities हैं बच्चा, बट अगेन, demand तो एक ही चीज की है सबसे पहले, कि academics तो पिटना पड़ेगा, you don't have options for that, बाकि फिर second stage में, आप में उस sincerity automatic आ जाती है, once you do well in the written examination बच्चा, then automatically your personality started grooming, and you will understand the situation, scenario, prospect, personality aspects, that automatically will start increasing in you, वो अपने आप सुरू हो जाती है, कि मुझे कैसे अब अपने को क्या देना है बच्चा, best देना है, but first step तो है, इस पे तो कोई जुगार चरने वाला नहीं है, दुख भी होता है, you type of guys getting a proper opportunity in the classroom, you're getting teacher to get proper classes everyday, बिलकुल निचोड़ो यार, हर चीज सीख लो, कुछ मत छोड़ो, लेकिन इसके लिए उस level का किसके उपर आएगा, तो don't waste your time to blaming other, focus on yourself, whatever is going on, and where you're lacking, feel that somewhere I'm the problem, and I need to work on that, फिर आप उसके लिए वो resources तलासना सुरू करोगे, जिससे वो काम करके आप बहतर करो, कौन अच्छा है, कौन बुरा है, इससे आप बहतर नहीं हो सकते हो कभी, उसको थोड़ी नहीं सुधार नही मुझे, मुझे खुद को अच्छा बनाना है, and I'm really working for myself, this is all about, I think it's a really great option, great option, कभी-कभी तो मैं सोचता हूँ बैटके, अगर 10 प्लस 2 लेबल पर फॉज से बहतर हो क्या सकता है, किसी भी बच्चे के लिए, अगर उध्यान से सोचे बैटके तो, क्योंकि मैं देख रहा डंप का रहा हैं, उसके बाद जो है, प्रोसेस क्या करें, स्टार्ट करें, अल्टिमेट तो गौवर्मेंट जॉब तलासेगा ना वो, अब इंजिनिंग करने से गौवर्मेंट जॉब तो मिलती नहीं जाता है, मुझे जानकर यह मिल जाती है क्या, और प्राइबेट उसक यूज करता हूँ, कितनी महनत करके वो UPSC क्लियर करता है, डिफेंस का कोई भी एक्जाम क्लियर करता है, अभी बात यह नहीं खतम होई, फिर उतना टफेस्ट प्रोसेस SSB से गुजरना है उसको, जहां किसी एकाडमिक का टेस्ट नहीं है बचा, इस चोटी से उमर में भी, इस चोटी से बच्चों का टेस्ट नहीं होता है, तो गाजीन से परोल तो बड़ा है, ऐसा थोड़ी कोई आगे आपको दो महीने में बटा, आपकी परस्नालिटी को बड़ल दिया, नहीं, महब आपने जो संसकार दिये हैं, जो पच्छपल से आपको पाले हैं, पोसे हैं, वो सबसे बड़ी चीज है और उसका मैं बहुत रिस्पेक करता हूं अंदर से क्योंकि मैं वो चीज देखता हूं सामने से बैठी हम भी एकाडमी में रहें हम भी पढ़ाई किये तो ऐसा नहीं था कि हमारे अंदर जो भी चीज है डेबलप हुई उन्हों वो किवले अकाडमी से हुए ठीक है उसका भी एक रोल था बिना गुरू के जीवन में कुछ नहीं होता बट मैं मानता हूं कि परेंट्स का भी उसमें बहुत बढ़ा रोल था उस लेबल के मेच्चुरिटी और सेंसेरिटी को एन्हांस किया उन्होंने बहुत ही कम उमर से रिस्पॉंसवल बनाया बढ़ने को ये ओफिसल लाइक क्वालिटी इस दिखती है बट इसको मैं कभी ध्यान से देखता हूं जिसे हम लोग रटने लगते हैं कि सर्फ 15 वेल क्यूस पहले फैक्टर को देखना है इफ्येक्टि इंटेलिजेंस, रिजनिंग अबिलिटी, पावर अप एक्स्परिशन, और और अगनाइजिंग अबिलिटी फिर दूसरे फैक्टर को सबसे इंपॉर्टन फैक्टर फैक्टर टू कहा जाता है कोपरेशन, सोचल अडप्टिबिलिटी, सोचल अजिस्मेंट, फैक्टर फ्री पर आते हैं जहां आपसे libeliness मांगा जाता है, self-confidence मांगा जाता है, responsibility लेने की छमता, ability to influence a group कहा जाता है, आपसे confidence मांगा जाता है फिर आपसे फाइनली जो है, courage, determination और stamina की demand होती है अब इन qualities को अगर हम theoretically पढ़ने जाएं बच्छा, तो there is a lot of definition but do you know, it's not a definition बच्छा, it's all about a feeling, what you have regarding these qualities effective intelligence कोई word नहीं है, किसकी spelling याद कर लिया और इसका मतलब याद कर लिया आप में effective intelligence की expectation की जा रही है और effective intelligence बटा कोई एक दिन की चीज नहीं जो हमने आपके अंदर पैदा कर दी यापका academic strongness है जो आपके अंदर वो चीज लाता है, आपके अंदर awareness किस लेवल की है national, international, जो भी issues हो रहे हैं उन पर आपका नजरिया कितना अच्छा है आप कितने बारीक नजर रखते हैं, आप biased नहीं है आप में अपना एक stand है, clarity है, that's called effective intelligence वही तो मेरे को effect कर रहा है उसका intelligence कि या clarity है साथ नहीं है reasoning ability, उसके पुरे life का why clear है क्या clear है, why clear है, भी जिन्दिगी में कोई चीज क्यों पानी है अगर यही reasoning नहीं तुम्हारा clear life में, तो तुम कभी how कर पाओगी जिन्दिगी में कहते हैं, life का जब क्यों clear हो जाता है, तो कैसे तो अपने आप दोड़ता है और सारा game why and how का ही है आप समझें ना, मुझे अपने parents को वो respect दिलानी है उन्हें proud parents feel कराना है, उनको यह feel देनी है कि हम commission मैं commission हूँ, मैं lieutenant के पत पे हूँ मैं sub lieutenant के पत हूँ, मैं flying officer के पत पे हूँ यह मेरे अंदर एक feel है, मेरा why clear है मुझे इसलिए यह करना है, तो फिर कैसे करना मैं किसी से पूछने जाऊंगा मैं जान लगा दूँगा, लेकिन at least वो why तो clear हो तुम्हारे जिन्दे के मुझे तुम कोई यही नहीं पता कि तुम्हें आकर force join क्यों करनी है army क्यों जाना है, force क्यों जाना है, navy क्यों जाना है बिटा तब तक सब चल रहा है, बाकि तो चलती है यह दुनिया वो कहते है strong focus and dedication और यह आपका swim का है इस पर किसी और का ना हक है ना किसी और का सुझाव चलता है इसमें ना किसी का statement आपके लिए matter करता है यह आपका है, आपका अधिकार है, आपका चुना हो है आपकी swim की reasoning ability है आपके पास reason है क्या है उच्छा जब भी आप अपनी बात रखें आपके बातों में एक पार होना चीए speak like a 4G, you are going to behave like a leader किसने की troop, किसने की battalion को आप command करो गए आगे चलके at least your wife should be very clear आप बोली नहीं पार है, आप कमांड क्या करोगे बैठ करके आदमी कहते हैं आधा डर तो आवाज से पैदा कर देता है 2 leaders is all about 4G life is all about always you have a event in your life जैसे मैं आपको example देता हूँ ये event तो बड़ा मज़ेदार था वहाँ का event तो जीने मर में वाला है एक भी combat operation हुए बच्चा है किसी भी area में हर समय सान्त area नहीं मिलता न हर समय सर्फ फिल्डी area मिला हुआ है नहीं ऐसा नहीं जवाब होते हैं उस situation में mission होता है कहां भी है दो ठू आतंकवादी वहाँ चुपे हुए है तो तुम्हें क्या लग रहा है तुम जा रहो बैठके इंतजार कर रहा हूँ मार तो मुझे मालू नहीं सले किदर चिपे हुए है जंगली जंगल तो है कितना प्लैन करना पड़ता है और जिंदिगी मौत का सवाल है एक मिस्टेक एक गोली लाइफ कतम अब वो तो तो तुमको देख रहा है जहां बैठा वो तुम देख रहे है उसको सोचो कितना ओगनाइज होते होंगे तब मिशन क्या होता है बच्छा बैरी ओगनाइज जिंदिगी मौत का सवाल है बेरी कॉंस तो वही तो attitude हम चाहेंगा ऐसा नहीं कोई कोई फॉजी attitude आपने expect करते बटेक बेसिक लेबल के तो sincerity हम आपसे expect करेंगे नहीं तो पर क्या मतलब है उसका यही सब test होता है people make it हुआ कि the SSB is a big testing process nothing big it's a very genuine process once you sit in the interview round interviewing officer is very relaxed he's talking very genuine he just need to understand कि भाई यह बंदा रियल है कि fake this is the concept because everybody is foggy enough from heart but once opportunity will come situation will come फिर तो भागने दो उसको उटके वहां से बोले तो देश प्रेमी सभी है लेकिन दिखाने की बात आएगी तो कि नज़र आएंगे एक भी नहीं नज़र आते हैं सब भग जाते हैं उटकर के आप कभी अजमा के देखो वहां ऐसा चलेगा ग्या उदा तो रियल आदमी चीए क्योंकि बेटा बात केवल उस SSB तक की नहीं है उसके बात कि उस चार साल के रगड़े का है भाई the life is not a life life is like a hell इस पूरी की पू इसको 60 temperature पर डाल दो कोई बात नहीं बार में डाल दो कोई बात नहीं यह कौन है वह कैमपिसिटी भी है वह बेरेंस भी है इसके अंदर वही तो हमें चाहिए ना बच्चा में कल को ले गया मैं ट्रेनी में रगड़ा दे दिया तो भाई यह मर गया एक ही दिन में बिमार हो जुकाम होगे बुखार होगे कैसे है इसर क्या कर आइसा चलेगा तब तो हो चुकी एकडमी चल चुका देश तुम्हें क्या लगता है वहां एक combat operation में गये तो जाते ही खड़ा है गोली मारती है नहीं बेटा साथ-साथ दिन लग जाते हैं दददद दिन लगते हैं तो व situation आती है एक फौजी खड़ा हो जाता है हजार नौरमल इंसान जो खड़ा होता है उसको आश बन जाती है कि हम जिंदा बच जाएंगे समझ सकतो वह आदमी है वह आदमी नहीं है भाई महान आदमी है उसका comparison ही दुनिया में किसी से नहीं है that you need to understand इसलिए real hero कहा जाता है इन इनके पास substitute नहीं है second take नहीं है one take game over that's why we have a luck towards them यह personality का test है सभी बच्चा देखता है cooperation है कि दिखावे का है हम लोग cooperation दिखावे का करते है ना नहीं चलेगा पहले देश है पर मेरे लोग हैं जिनको मैं command करता हूँ मेरा number तो सबसे last में हो भी कोई जरूरी नहीं है पहले उनका comfort जरूरी है तब ही भारत मा के सपूत किसी मा के तो हैं बट भारत मा के है यह बहुत important they are very real people वो personality aspect social adaptability social adjustment हर तीन साल पर नई जंगल में भेज़ देगा आ नहीं यहां तो हम नहीं रहे पाएंगे हम ऐसे महौल में नहीं रहे पाते हैं ऐसे चलेगा किया फौज में होता नहीं सर गर्मी लग रही है इसर डंडी लग रही वारिस लग रही है हमने जो डिसिजन लिए हो हमारा है और वाकई में जिस दिन आप फौज का हिस्सा महसू साले में कहता हूं बड़ वह एक्सपीरेंस उनकी जिंदिगे में मिलने वाला नहीं है इसको जीना है मेहनत करिए अच्छे से खुद पर भरोसा रखिए और अपना इन्वॉल्मेंट बढ़ाई यह ज़ाद से ज़ाध संख्या में खुद पर भरोसा करिए खुद से प्राक्टेसे सरू करिये जा जहिए जितना आउप सेल्फ इन्वॉल्मेंट बढ़ाएंगे आप उतने confident होते जाएंगे और वही आपके सफलता का क्या बन जाएगा बिटा करन मन जाएगा, ठीक है बहुत अच्छा चुनाओ है ये ये मैं मैसूस करता हूँ दिल से हमेशा, साथ कोई करे ना करे, I don't know बड़ा हाई फिल, बिकाज मैं बच्चो की जरनी देखता हूँ बड़ा, हरस्टेप मैं देखता हूँ, written qualify के आप मुझसे मिले अगला phase निकला मुझसे मुझसे मिले, agademy में आने के बाद मुझसे मिले, so मैं तो हर मुमेंट देखता रहता हूँ बैटकर और उस बच्चे को में ट्रांस्फार्म होते हुए देखता हूँ, एक अफसर बनते हुए देखता हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है, like, this is something, what exactly we want for this country, जो हमें इस देश के लिए चाहिए होगा.